डेली के ब्रेकफास्ट या डिनर में जब जो खाना बनाते हैं जितना समय आपको वो बनाने में लगता है, उतना ही आज के इस रेसिपी में हमें लगेगा। और ये बहुत हेल्दी और टेस्टी रेसिपी होती है, क्योंकि डॉक्टर्स moong dal को खिचड़ी, स्प्राउट किसी भी रूप में लेने के लिए बोलते हैं। तो शुरू करते हैं आज की हेल्दी और tasty recipe. Hello friends, welcome back to VegKitchen Point. यहाँ पे हमने एक कटोरी मूंग की दाल ली हुई है, जो आधी टुकड़ों में है। आप चाहें तो साबुत भी ले सकते हैं या फिर आप चाहें तो बिना छिलके वाली भी दाल ले सकते हैं, उससे कोई अंतर नहीं होगा। हाँ, छिलका है तो ये फ़ायदा और करता है, फाइबर इसमें बहुत है, इसलिए बहुत सारे इसके छिलके हमने नहीं उतारना है। और यहाँ पे इसको चार घंटे तक हमने फुला लिया था। ये देखिए काफ़ी अच्छे से फूल गया है दाल। अब इसमें हमने ग्राइंड कर लेना है मोटा सा, थोड़ा दरदरा ही हम इसे पीसेंगे। तो इसको दरदरा हम पीस ले रहे हैं। मूंग की दाल में हमने अदरक दो चम्मच तक डाला था और हरी मिर्ची डाली थी, कैमरे में आ नहीं पाया है तो वो भी हम साथ में ही ग्राइंड कर ले रहे हैं। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी से आपको अच्छा लगता है, सीखने को मिलता है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, तभी हमें पता लगेगा कि आपको हमारी रेसिपीज पसंद आती है। और साथ साथ लाइक भी करेंगे तो हमें आइडिया लगेगा कि आपको पसंद आता है, तो और हम अच्छी अच्छी रेसिपीज आपके लिए लेके आएंगे। हमारी कोशिश हमेशा आपको कुछ नया सिखाने की रहती है। यहाँ पे हमने ग्राइंड कर लिया moong dal को, दरदरा सा हमने पेस्ट ग्राइंड किया हुआ है और इसमें हमने नमक भी मिक्स कर लिया है। फिर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा मिर्ची का छौंक भी मिला सकते हैं, छौंक तड़का लगा के। यहाँ पे हमने थोड़े उबले हुए आलू लिए हैं, क्योंकि हम ये जो रेसिपी बनाएंगे मसाला dosa के तरीके ही लगेगी। दो चम्मच तेल गरम कर लिया है हमने, उसमें जीरा डाल दिया आधा चम्मच तक, आधा चम्मच तक चना दाल और आधा चम्मच तक खड़ा साबुत धनिया और सूखी मिर्च अपने स्वादानुसार लेंगे। एक चम्मच तक हमने ले लिया है धनिया पाउडर और आधा चम्मच तक हल्दी ले ली है। खूब ढेर सारी आपको पसंद है अगर तो करी लीव्स डालेंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इसको हल्का सा पिंक होने तक हमें भून लेना है। और फिर हमने आलू जो बॉयल किए हुए थे उसको मैश करके इसमें हम डाल लेंगे और इसको अच्छे से हम भून लेंगे। स्वादानुसार नमक हमने डाल लिया है, आप नमक अपने हिसाब से टेस्ट कर सकते हैं। खड़े धनिया को छौंक में हम डालते हैं, उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, तो आप ज़रूर डालिएगा खड़ा धनिया। ये बिल्कुल dosa के तरीके लगेगा, बड़े बच्चों सबको बहुत पसंद आता है। तो फ्रेंड्स ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, बहुत ईजी भी है बनाना। अगर आप इस तरह की स्टफिंग आलू की नहीं तैयार करते हैं तो आप इसे वैसे भी सांभर के साथ, हरी चटनी सॉस के साथ या मूंग दाल मूँगफली की चटनी, इन सब के साथ भी बहुत ही टेस्टी लगता है। आप उनके साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। अभी अच्छे से भुन गया है, अभी हम आँच से उतार लेते हैं। तो हमने एक नॉन स्टिक तवा लिया हुआ है, उस पर तेल लगा देंगे, जो भी आप कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं। और आँच को बहुत तेज़ नहीं रखेंगे, तवा को थोड़ा हल्का गर्म रखेंगे। अगर ज़्यादा गर्म हो जाता है तो हम एक बार पानी का छींटा दे के हल्का उसको ठंडा कर देंगे और ठंडे पे ही जो हमने मूंग का दाल का बैटर बनाया हुआ है वो फैलाएंगे। अगर गर्म तवा पे हम बैटर फैलाते हैं तो फिर वो चिपकने लगता है। तेज़ अगर गर्म हो जाने के बाद से फिर हम उसे पानी से इस तरीके से डाल के और एक नैपकिन से या साफ कपड़े से हम इसे क्लीन कर लेंगे एक बार। और फिर moong dal का बैटर हम ले लेंगे कलछी से, इस तरीके से गोल गोल हम उसे घुमा देंगे। आंच जब कम रहेगी तो अच्छे से फैलेगा।
अदरवाइज ये फिर चिपकने लगता है तवे से। तो इस तरह से हो जाने पे फिर हल्का सा ऊपर से हम ऑयल लगा देंगे, हल्का सा। अगर नहीं चाहें तो नहीं लगाएं, हल्का सा लगा देंगे, थोड़ा और crispy हो जाएगा। जब moong dal का चीला अच्छे से सिक जाएगा, नीचे से गुलाबी हो जाएगा और ऊपर से तब हम इसमें जो स्टफिंग हमने बनाई थी आलू की वो डाल के और इस तरह के राउंड कर लेंगे। इस तरह देखिए बहुत ही सुंदर ये crispy सा हमारा चीला तैयार हो जाएगा moong dal का। देखिए बहुत स्वादिष्ट बना हुआ है और गरम गरम आप इसे सर्व करेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है। गरम खाने पे इसका अलग ही एक मज़ा आता है। और बच्चों को बहुत पसंद आती है। हमने सांभर बनाया था तो ये लिंक इसका दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख लेंगे आई बटन पे जाके। और साथ साथ और सांभर के लिए हमने जो मसाला बनाया था वो घर पे बनाया था, यहाँ पे लिंक है, आप उसको देख लीजिएगा। फ्रेंड्स ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। अगर हमारी वीडियोस से आपको कुछ सीखने को मिलता है तो आप लाइक करके आप बता सकते हैं कि हमारी वीडियोस आपको पसंद आती हैं। प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन तो ज़रूर दबा लीजिएगा, तभी तो आप नोटिफिकेशन पे आप इसे देख पाएंगे। हर रेसिपीज आप तुरंत आपको मिले और हर बार आपको कुछ न कुछ नया सीखने को मिलते ही रहे। फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी नई खट्टी मीठी या नमकीन और बहुत ही लाजवाब रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।